Good evening everyone. Audio video clear है आप लोगों तक? हाँ, तो साउंड अब ऑन, ऑन करा है तो अब आएगा साउंड। <laughs> तो को जी गुड इवनिंग अगेन। चलिए जी ठीक है सर। तो दिसंबर का करंट अफेयर्स अपना चल रहा था, है ना? करीब आई थिंक फोर्टी क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए थे, बट जितने भी क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं एक बार उनको फिर से रिवाइज कर लेते हैं। जैसे इसका आंसर बताइए, अभी एक्सरसाइज संगम हुई थी इंडिया और किस कंट्री के बीच? संगम एक्सरसाइज संगम इंडिया और किस कंट्री के बीच हुई थी? हाँ जी सर, तो संगम यूएसए पक्का? हाँ जी, संगम हमारी किसके साथ हुई थी? यूएसए के साथ। यूएसए के साथ एक और इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज होती है युद्ध अभ्यास, ठीक है, ध्यान रखना युद्ध अभ्यास। और साथ ही साथ ये कौन सी थी? एक्सरसाइज संगम किसके साथ हुई? यूएसए के साथ हुई। वो जो मालाबार एक्सरसाइज होती ना, वो मालाबार एक्सरसाइज, उसी का एक सब पार्ट है ये संगम। चलो जी, फिर इसके आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स बताइए, लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। Recently, who amongst the following Indian origin teacher has received 2022 Australia Prime Minister's Prize for Excellence in Science Teaching in Secondary Schools? बताइए। Who among the following Indian origin teacher has received the 2022 Australia Prime Minister's Prize for Excellence in Science Teaching in, uh, Secondary Schools? बताइए।
बिल्कुल sir, correct answer is Veena Nair. ठीक है, ये लास्ट क्लास में हम लोग देख चुके थे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टी तक आई थिंक हमने कर दिया था, है ना। तो फोर्टी, ये थर्टी एट था, ये थर्टी नाइन, ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो ये कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ये लास्ट हमने डिस्कस किया था। तो इसके बाद शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस। तो स्टार्ट करेंगे सर क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन से। तो recently union ministry of new and renewable energy, ठीक है, union ministry of new and renewable energy has extended the rooftop solar program till which of the following years? Ministry of new and renewable energy का एक रूफटॉप सोलर प्रोग्राम चल रहा है, तो उसको एक्सटेंड कर दिया गया। तो सवाल ये है कि कब तक एक्सटेंड कर दिया गया। चलसा जी कह रहे हैं सब भूल गए। चलो एटलीस्ट तीन क्वेश्चन फिर से रिवाइज हो गए चलसा जी आपके, है ना। हाँ जी सर बताइए, कब तक एक्सटेंड करा है? ये रूफ टॉप सोलर प्रोग्राम आपका एक्सटेंड कर दिया है थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 तक। ठीक है, रूफ टॉप सोलर प्रोजेक्ट क्या है, इसका पर्पज ये है कि इंडिया में सोलर पावर को बढ़ाना। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारा एक जो ऑब्जेक्टिव है इस रूफ टॉप सोलर स्कीम में, ये हमारा ये है कि हम जो कैपेसिटी है अपनी वो बाय द ईयर कितनी लेके जाएँगे। जैसे इसकी फेज़ टू की अगर हम बात करें तो फेज़ टू की तक का हमारा प्लान है कि फोर्टी थाउजेंड मेगावाट कैपेसिटी बढ़ा देना। यानी रूफ टॉप सोलर स्कीम कुल मिला के ये किस बारे में काम कर रही है, ये एनर्जी, सोलर एनर्जी के रिलेटेड काम कर रही है। ठीक है, इतना ध्यान रखना। रूफ टॉप सोलर स्कीम का काम क्या है, सोलर एनर्जी प्रोडक्शन को इंक्रीज करना, सोलर एनर्जी प्रोडक्शन को इंक्रीज करना। बस बेसिक सी बात ये थी। चलो मार्शल जी की ओपनिंग हो चुकी है। Question number forty two, recently Rajya Sabha has passed the wild life protection amendment bill 2022। Under this the maximum fine has been increased to how much amount for general violations? देखो सबसे पहले जो ओरिजिनल कानून है वो तो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972।
इसको अमेंड करा गया है, ठीक है। तो इस कानून में जो भी अगर आप वायलेट करते हो, इसमें जो भी इनकी बात नहीं मानते हो, तो जो भी फाइन वगैरह है उसको बढ़ा दिया गया है। कैसे बढ़ाया गया है? इस कानून को अब अमेंड करके नया कानून बन रहा है, मतलब इसमें कुछ चेंज किए जा रहे हैं, उसको हम कह रहे हैं wild life protection act amendment 2022। तो इस कानून में इस साल कुछ अमेंडमेंट की जा रही है। उस अमेंडमेंट में जो जनरल वायलेशंस का अमाउंट है वो हमने बढ़ा दिया है। तो सवाल ये है कि सर कितना अमाउंट बढ़ा दिया है, कितना कर दिया है वो अमाउंट, 25,000, 50,000, 75,000 या 1 लाख। ऑल राइट सर, ये अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। कितना हो गया सर? ये अमाउंट अब आपका हो गया है 1 लाख, ठीक है। तो ये जो जनरल वायलेशंस का अमाउंट है ये कितना बढ़ के हो गया, 1 लाख। देखो इंडिया में एक जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, ये किसको एम्पावर करता है? ये साइट्स को एम्पावर करता है। जैसे एक बॉडी होती है ना आईयूसीएन, उसी तरह से एक बॉडी होती है साइट्स। साइट्स का काम क्या है? Convention on international trade on endangered species. इनका काम क्या रहता है? इनका काम ये रहता है कि जो स्पीशीज इंडेंजर्ड हैं उनके ट्रेड को कंट्रोल करना, उनके ट्रेड को रोकना, इलीगल ट्रेड को बंद करना, ये साइट्स का काम है। तो साइट्स एक कन्वेंशन है, इसका इंडिया भी मेंबर है। तो साइट्स अगर कोई बात बोलता है तो अगर इंडिया को उसे इम्प्लीमेंट करना है तो वो किसके थ्रू करेगा? ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के ही थ्रू करेगा। इसीलिए कह रहा है ये कानून seeks to give effect to India's obligation under the CITES. जो भी साइट्स में हम प्रॉमिस करेंगे तो वो कैसे प्रॉमिस करेंगे? इस कानून में डालकर प्रॉमिस करेंगे, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में। उसी के अकॉर्डिंग हम ये कानून बनाएंगे, ठीक है। तो ये जो अभी अमेंडमेंट किया गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में, इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस है पहली बात तो इंडेंजर्ड स्पीसीज को प्रोटेक्ट करना, इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड को बंद करना, उसकी पनिश पनिशमेंट को और ज़्यादा बढ़ाना, जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज है उनके मैनेजमेंट को और बेटर करना, जो भी फॉरेस्ट लैंड है उसको प्रोटेक्ट करना, ठीक है। अमेंडमेंट में करा क्या जा रहा है? एक नया शेड्यूल बनाया जाएगा, जो स्पीसीज साइट्स की अपेंडिसेस में लिखी होती है उसके लिए एक नया शेड्यूल बनाया जाएगा। जैसे आईयूसीएन कैटेगराइज करता है ना किसी भी स्पीसी को कि ये इंडेंजर्ड है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, वल्नरेबल है, है ना, नियर थ्रेटेंड है। तो इसी तरह से साइट्स भी कैटेगराइज करता है स्पीसीज को कि जो स्पीसीज ज़्यादा खतरे में होती है उन्हें अपेंडिक्स वन में डाल देता है, जिन पे खतरा कम होता है उन्हें अपेंडिक्स टू में डाल देता है। इसी तरह से साइट्स क्या है, अपेंडिसेस बनाता है, अपेंडिक्स वन, अपेंडिक्स टू। साइट्स की जो स्पीशीज की लिस्ट होती है वो अपेंडिसेस में होती है। और इसी तरह से हमारा जो लॉ है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कि किस स्पीशी को कितनी प्रोटेक्शन देनी है, उसी के अकॉर्डिंग वो क्या बनाता है, शेड्यूल बनाता है, शेड्यूल वन, शेड्यूल टू, शेड्यूल थ्री, इस तरह से वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या बनाता है, शेड्यूल्स बनाता है। तो अमेंडमेंट क्या किया जाएगा, एक नया शेड्यूल और ऐड किया जाएगा, इस कानून में एक नया शेड्यूल ऐड किया जाएगा और जितनी भी अपेंडिसेस हैं साइट्स की वो सारी अपेंडिसेस इस शेड्यूल में ऐड कर दी जाएंगी, ठीक है। और दूसरा काम क्या होगा, सेक्शन सिक्स को अमेंड किया जा रहा है, जिसके तहत आ, एक स्टैंडिंग कमेटी बनाई जाएगी, है ना, जो आपका मैनेजमेंट है फॉरेस्ट का, स्पीशीज के मैनेजमेंट के लिए एक स्टैंडिंग कमेटी बनाई जाएगी और वो स्टैंडिंग कमेटी को कौन रेगुलेट करेगा, state board for wild life, ठीक है, उस स्टैंडिंग कमेटी को रेगुलेट करेगा, ठीक है। और सेक्शन 43 जो कानून है वो अमेंड किया जाएगा। वो कानून क्या है, वो एलिफेंट्स की यूज को परमिट करता है रिलीजियस पर्पस के लिए या और एनी और एनी अदर पर्पस। जैसे आपने देखा होगा कि हाथी की सवारी चल रही है, ठीक है, हाथी की सवारी चल रही है, तो ये सब क्या है, ये सब हमारा जो कानून है परमिट कर रहा है, तो इस कानून को भी चेंज किया जाएगा। और सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दी जाएगी कि एक मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई जाए, सेक्शन 49 ई के तहत एक मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई जाए जो स्पीशीज को और अच्छे से मैनेज करेगी। एक साइंटिफिक अथॉरिटी भी बनाई जाएगी। उसके अलावा पेनल्टीज बढ़ा दी गई हैं। पेनल्टीज जो पहले 25,000 होती थी अब कितनी कर दी गई है, 1 लाख कर दी गई है, ठीक है। और जो स्पेशली प्रोटेक्टेड एनिमल्स हैं तो उनका जो मिनिमम फाइन 10,000 था उसको बढ़ा के कितना कर दिया गया, 25,000 कर दिया गया। तो 1 लाख ज़्यादा है। देखो ज़्यादा अमाउंट तो करना ही पड़ेगा ना, अगर हम किसी को पनिशमेंट दे रहे हैं। अब हम उससे कह दें नहीं आपकी पनिशमेंट 2 रुपया है, 5 रुपया, वो कहेगा बस इतनी सी बात। तो 1 लाख भी वैसे कम है, क्योंकि जो लोग इलीगल ट्रेड कर रहे हैं वो इससे बहुत ज़्यादा कमा लेते हैं, तो 1 लाख भी कम ही है, बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। चलो जी, तो यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? ये अमेंडमेंट समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? यस और नो? क्लियर है तो please give me thumbs up. हाँ जी सर, क्लियर है तो please give me thumbs up.
चलो जी, क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 पे आ जाओ। Recently Mesotropis pellita, Mesotropis pellita has been included in the IUCN Red List of Threatened Species as a critically endangered medicinal plant species. ठीक है, तो जो IUCN की लिस्ट है उसमें ये as a critically endangered, critically endangered category में इसको ऐड किया गया है IUCN की। स्पीशी का नाम क्या है? मेसोट्रोपिस पैलिटा। तो सवाल यह है कि ये स्पीशी कहाँ पाई जाती है, ये है क्या, जानवर है, पेड़ है, पौधा है, क्या है, वो तो चलो अलग बात है। क्वेश्चन ये है कि ये पाई कहाँ जाती है, ये स्पीशी कहाँ मिलेगी? हिमाचल में मिलेगी, सिक्किम में मिलेगी, अरुणाचल में मिलेगी या सर आपका उत्तराखंड में मिलेगी, बताइए। ऑलराइट सर, ये स्पीशी कहाँ मिलेगी आपको? उत्तराखंड में, मेसोट्रोपिस पैलिटा। वैसे तो ये लिखा ही है यहाँ पर मेडिसिनल प्लांट, ठीक है, तो मेडिसिनल प्लांट मतलब ये कोई जानवर नहीं है, ठीक है, उत्तराखंड में मिलेगी। इसको कॉमन नेम क्या है? पटवा, पटवा कहते हैं, ठीक है। इसी तरह से एक सिरहोसा है, एक आपका हेटागिरिया है, ठीक है। ये सब आपको, अ, पहाड़ी इलाकों में ही देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। हम किसकी बात, अ, ये तीनों मेडिसिनल प्लांट स्पीसीज हैं। हम किसकी बात कर रहे थे? मेसोट्रोपिस पैलिटा की। इसको पटवा भी कहते हैं और ये कहाँ मिलेगी आपको? उत्तराखंड में मिलेगी।
Coming to the next question, question number 44. Singapore Declaration recently seen in news is related to which of the following? Women's women empowerment, children's education, labor protection या climate change. Singapore Declaration recently seen in news is related to which of the following? Women empowerment, children's education, labor protection या फिर climate change. बताइए सर। क्या लग रहा है, क्या लग रहा है सर, क्या तुक्का लगा रहे हैं? D D, okay, D D C. ज़्यादातर लोग वैसे बहुमत डी की तरफ जा रहे हैं, क्लाइमेट चेंज। सिंगापुर डिक्लेरेशन को क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड बता रहे हैं। देखते हैं सर है क्या। भैया ये लेबर प्रोटेक्शन के लॉज हैं, ठीक है। सिंगापुर डिक्लेरेशन क्या है? ये लेबर के, लेबर प्रोटेक्शन लॉ से रिलेटेड डील करता है, लेबर लॉज से रिलेटेड, ठीक है, इतना ध्यान रख लेना, बाकी डिटेल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। तो सिंगापुर डिक्लेरेशन लेबर लॉ से रिलेटेड है। Next question, question number 45, which of the following states has received the award for best practice in advocacy, communication and social mobilization and tuberculosis control? मतलब कुल मिला के ट्यूबरक्लोसिस के मामले में किस स्टेट ने सबसे बढ़िया काम किया, उसको अवार्ड भी मिला है, ठीक है। ट्यूबरक्लोसिस के मामले में किस स्टेट ने सबसे बढ़िया काम किया है और उसे अवार्ड भी मिला है? आसाम, अरुणाचल, मणिपुर या मेघालय? बताइए सर।
बताइए सर, ट्यूबरक्लोसिस के मामले में सबसे बेहतरीन काम किस स्टेट ने किया है? मेघालय। ठीक है, तो मेघालय गवर्नमेंट ने एक पूरा एक जन आंदोलन अडॉप्ट किया था, पीपल्स मूवमेंट ट्यूबरक्लोसिस के खिलाफ। अच्छा, ट्यूबरक्लोसिस किस बैक्टीरिया से होती है? पहली चीज तो ये बैक्टीरियल डिसीज है, ठीक है। ये कैसी डिसीज है सर? बैक्टीरियल डिसीज है, बैक्टीरिया से होती है। उस बैक्टीरिया का नाम क्या है सर? ट्यूबरक्लोसिस जिस बैक्टीरिया से होती है उस बैक्टीरिया का नाम क्या है? आज लग रहा है चेलसा जी का दिन अच्छा नहीं जा रहा है। मार्शल जी क्या रहा, ओपनिंग तो अच्छी रही आपकी। बहुत आसान सवाल है सर, बैक्टीरिया का नाम बताइए। ओ लो हो गया, कोई नहीं, बस अटेम्प्ट करते रहो सर। चलो भूल गए, अरे दद्दा आप लोग भूलते बहुत हो, भूला नहीं करो, रिवीजन मेंटेन करो, है ना। जब तक आप रिवीजन नहीं मेंटेन करेंगे कोई दिक-, वो फायदा नहीं क्लास का। माइकोबैक्टीरियम, ठीक है, बैक्टी-, वो जो बैक्टीरिया का नाम क्या है? माइकोबैक्टीरियम। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 46। Hakuto R mission recently seen in news is related to which of the following planetary objects? Mars, Sun, Moon, Venus. Hakuto R mission किससे रिलेटेड है? मार्स से रिलेटेड है, सन से रिलेटेड है, मून से रिलेटेड है या वीनस से रिलेटेड है?
डी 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 मून से रिलेटेड है। हाँ जी, हाकुतो नाम से वैसे आइडिया लग गया होगा, हाकुतो कहाँ का होगा, जापानीज मिशन है, ठीक है, जापान की मिशन है, ये मून से रिलेटेड है। देखो अभी क्या था, एक जापान की स्पेस स्टार्टअप कंपनी है आई स्पेस, ठीक है, उसने अपना प्राइवेट लैंडर एम वन मुँह पे, मून पे पहुंचा दिया, ठीक है। उनका जो मिशन था उस वो जो, अ, प्राइवेट स्टार्टअप कंपनी है जापान की हाकुतो, तो जापान की, अ, क्या नाम है, आई स्पेस, जापान की नई कंपनी है, जैसे टेस, जैसे आपका स्पेस एक्स है, है ना, ऐसी इसी तरह से आई स्पेस किसकी है, जापान की। तो उनका एक मिशन था हाकुतो आर मिशन, तो उस मिशन के लिए उन्होंने अपना एक लैंडर एम वन मून पे पहुंचा दिया। कैसे पहुंचा दिया, उन्होंने स्पेस एक्स के फाल्कन नाइन रॉकेट की मदद ली और उससे उन्होंने वो लैंडर मून पे पहुंचा दिया। तो ये जापान का पहला लूनार मिशन है, ठीक है, और पहला कोई ऐसा मिशन है जो कोई प्राइवेट कंपनी कर रही है। इससे पहले मून पे जितने भी मिशन क-, चल रहे हैं, इंडिया हो या यूएसए हो, ये सब कौन कर रहा है सर, सरकारी कंपनी, जैसे नासा है अमेरिका की, है ना, अप-, अ, अपनी जैसे रशिया की रॉसकॉमोस है, हमारी इसरो है, तो ये सब सरकारी कंपनीज है। तो जापान में तो खैर मून पे पहली बार रिसर्च हो रही है, तो जापान का पहला ये अपना, अ, लूनार मिशन है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा हाकुतो आर मिशन। हो सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन यही हो जाए, हाकुतो आर मिशन, अ, किससे रिलेटेड है, तो हाकुतो आर मिशन जापान से रिलेटेड है, ठीक है। ये जापान का मिशन है, जापान की प्राइवेट कंपनी का मिशन है, और किससे रिलेटेड है सर, ये मून से रिलेटेड है, ठीक है। तो वहाँ पर दो रोबोटिक रोबोट्स डालेंगे और दो व्हील डालेंगे, ऑरेंज साइड डिवाइसेस डालेंगे, और ये सब इसमें इनकी कौन मदद करेगा, जाक्सा, जो जापान की स्पेस एजेंसी है, वो इसमें इनकी मदद करेगी, ठीक है। इसी तरह से अगर जो, अ, अरब आपका दुबई ने भी एक रोवर राशिद भेजा, अगर वो भी वहाँ सक्सेसफुली लैंड कर जाता है तो ये भी वर्ल्ड का पहला मून मिशन कहलाएगा, अरब वर्ल्ड का पहला मून मिशन ये कहलाएगा, ठीक है। अभी तक अगर हम बात करें तो लूनार सरफेस पे रोबोट भेजने में कौन-कौन कामयाब रहे हैं, आ, अपना यूएस है, रशिया है और चाइना है, तो ये अपना रोबोट लूनार सरफेस पे पहुंचा पाए, ठीक है। हमने अभी कोशिश की थी but we got failed, but we will try hard the next time, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 47। Recently, which of the following states has launched the Seva Aapke Dwar 2.0 scheme? Assam, Meghalaya, Sikkim, Arunachal. Which of the following states has launched the Seva Aapke Dwar 2.0 scheme? Assam, Meghalaya, Sikkim या फिर सर अरुणाचल, बताइए।
सेवा आपके द्वार। ताचुम जी कह रहे हैं सर ये तो सिक्किम होगा। अरे भैया अपनी स्टेट भूल जाते हो आप लोग, अरुणाचल का है, ठीक है। ये सेवा आपके द्वार किसका है? अरुणाचल का है। इससे पहले एक और चला था सरकार आपके द्वार, अब चलेगा सेवा आपके द्वार। सरकार आपके द्वार में क्या था, सारी स्कीम्स एक साथ ले जाते थे और कहते थे इनमें से अगर कोई स्कीम आपको चाहिए तो बताओ। सेवा आपके द्वार में सिर्फ स्पेसिफिकली वही स्कीम आपके घर पहुंचेगी जो आप रिक्वायरमेंट है। जैसे मान लो आपका, आपको अपना वो बनवाना है, क्या कहते हैं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवाना है, खट से उनको कॉल करो तो वो आपके घर आएंगे डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाने, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है आपका सेवा आपके द्वार, कि सरकार को अब डायरेक्ट आप फ़ोन करो, घर घर जाने, अब आपको ऑफिस के धक्के खाने की ज़रूरत नहीं है, ऑफिस वाले खुद आएंगे और आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो लेके चले जाएंगे और आपके जो भी रिक्वायरमेंट है वो पूरी कर देंगे। काइंड ऑफ जैसा अभी दिल्ली में स्टार्ट हुआ था door to door, door step service delivery, उसी तरह का कंसेप्ट यहाँ पे लॉन्च हो रहा है, ठीक है सर। तो ये ध्यान रखना अरुणाचल का है। Question number 48, recently Tamil Nadu chief minister M K Stalin inaugurated the statue of Mahakavi Subramaniam Bharatiyar, ठीक है। महाकवि सुब्रमण्यम भारतियार का एम के स्टालिन जो वहाँ के डीएम के पार्टी के पार्टी से चीफ मिनिस्टर हैं तमिलनाडु के, तो उन्होंने भी सुब्रमण्यम भारतियार का स्टैचू इनॉग्रेट किया है। तो वो किस सिटी में है? तो उनका जो रेनोवेटेड हाउस है भारतियार साहब का, वहाँ पर इनॉग्रेट किया है। तो ये जो हाउस है उनका किस सिटी में है? सिटी बताइए सर।
हाँ जी सर बताइए। नहीं पता, कोई बात नहीं, तुक्का लगा सकते हो, अगर नहीं भी पता आपको तो तुक्का तो लगा ही सकते हो। चलो करेक्ट आंसर की बात करें तो वाराणसी में इन, ये इनॉग्रेट हो रहा है। हाँ, तो भारतीयार साहब की बात करते हैं। सुब्रमण्यम भारतीयार साहब जो हैं ये एक नेशनलिस्ट मूवमेंट लीडर हैं, उनके उस टाइम के राइटर हैं। नेशनलिस्ट पीरियड 1885 से 1920 के बीच इनका जो वर्क था वो ये इनका प्रोफाइल है, ठीक है। 1882 में इनका जन्म होता है और ये, ये जो टाइम पीरियड रहा है ना, इस टाइम नेशनलिस्ट राइटर बहुत ज़्यादा उठे हैं, तो उन्हीं में से एक थे आपके भारतीयार साहब। इनको महाकवि भारतीयार भी कहा जाता है, ठीक है। तमिल न्यूज़पेपर स्वदेश मित्रन में भी इन्होंने काम किया है। फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस की एक्सट्रीमिस्ट विंग जो थी उसके साथ ये जुड़ गए। उसमें ये आपका जो बाल गंगाधर तिलक थे, जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर माने जाते हैं कांग्रेस के, बिपिन चंद्र पाल हैं, उनके साथ मिलके उन्होंने काफ़ी सेशंस डिस्कस किए, उनके साथ काफ़ी बातचीत करी, मतलब उनसे जुड़े हुए ये पर्सन थे भारतीय साहब, ठीक है। रशियन रेवोल्यूशन पे भी उन्होंने पोइम लिखी है, पुदिया रशिया, द, पुदिया मतलब द न्यू रशिया। फिर उसमें बाद में मजबूरी में उनको छोड़ के पुडुचेरी, जो पहले पौंडीचेरी था आज का पुडुचेरी, वहां पर इन्हें जाना पड़ा, ठीक है। फिर लास्ट की जो ज़िंदगी उन्होंने लगभग वहीं बिताई। तो ये भारतीय साहब की एक क्या कहते हैं प्रोफाइल थी। मेनली ये थे कौन, पोइट थे, कवि थे, ठीक है। नेशनलिस्ट पोइट आप इनको कह सकते हैं, ठीक है सर। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो फिर आगे बढ़ते हैं। Question number 49, Ministry of Culture has set up how many zonal cultural centers which aims to conserve and develop art, culture and crafts across the country? Ministry of Culture has set up how many zonal cultural centers which aims to conserve and develop art, culture and crafts across the country?
<laughs> Seven number my favourite, तो डी तुक्का। <laughs> ठीक है सर, बिल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ जी, करेक्ट आंसर क्या होगा? चलो मार्शल जी ने सेवन लगाया तो सब लोग सेवन बोलेंगे, हाँ। चलो करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें, करेक्ट आंसर इज सेवन। बहुत बढ़िया, तुक्का लग गया। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने क्या है, सात जोनल कल्चरल सेंटर बनाए। आ, एक का हेडक्वार्टर पटियाला में, एक का नागपुर में, एक का उदयपुर में, एक का प्रयागराज में है, एक का कोलकाता में, एक का दीमापुर में है, एक का थंजावुर में। ठीक है, पर्पस यही रहेगा, ये सात जोनल, मतलब एक जो इंडिया का कल्चर है उनको सात जोन में हमने डिवाइड कर दिया। उसके बाद हम हर एक जोन वाइज, हर जगह के कल्चर को कंजर्व और डेवलप करेंगे। ठीक है, ये एक पर्पस है जोनल कल्चरल सेंटर्स का। बाकी इसमें जितना भी कंसेप्ट है एक बार आप पढ़ लेना, जितना भी कंटेंट है इसको एक बार पढ़ लेना, दैट्स इनफ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, अभी जो 2022 हॉकी का विमेंस नेशनल कप होने जा रहा है वो किस कंट्री में हो रहा है? स्पेन में, जर्मनी में। हॉकी का विमेंस नेशंस कप किस कंट्री में हो रहा है? स्पेन में, जर्मनी में, फ्रांस में, नेदरलैंड में। जो 2022 का विमेंस नेशंस कप है हॉकी का, वो किस कंट्री में होने जा रहा है? स्पेन में, जर्मनी में, फ्रांस में या नेदरलैंड्स में? हाँ जी सर, लगा दो आखिरी तुक्का। ऑल राइट, चलो करेक्ट आंसर है, बहुत सही, बिल्कुल सही बात। ये मतलब लग रहा है आप लोगों को पता है। तो ये कहाँ होने जा रहा है सर? स्पेन में। जाते जाते मेरे को स्पेन की कैपिटल बता के जाओ। स्पेन की कैपिटल क्या है सर? स्पेन की कैपिटल क्या है सर? कैपिटल भी ध्यान रखा करिए ना, पूछ पहले तो पूछ लेता था, अभी कम पूछता है। मैड्रिड। ठीक है, स्पेन की कैपिटल क्या है sir? Madrid. All right sir, चलिए तो मद्रास नहीं है क्योंकि मद्रास लिख रहा है शायद। अच्छा, मार्शल जी ने लिखा मद्रिस्ता। तो चलिए फिर इसके आगे के क्वेश्चन फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं ना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then good bye, have a nice day.